Hello, good morning, good morning everyone. हम लोग Mathematics में multiplication लर्न कर रहे थे, है ना? और हम लोगों ने multiplication में अभी तक लर्न कर लिया है कि multiplication by grouping, G, G for grouping, and multiplication by arrays formation, A, A for arrays formation, and multiplication on the number line, N. हम लोगों ने अभी तक क्या लर्न कर लिया? Multiplication with group formation, multiplication with arrays formation and multiplication on number line. आज हम लोग multiplication को फिर से कंटिन्यू करते हैं और आज दो नए कॉन्सेप्ट्स लर्न करेंगे और ये बहुत ही अच्छे हैं, ये आपके multiplication को और ज़्यादा सिंप्लीफाई कर देंगे। Okay, so let get start. The first concept is कि इफ यू मल्टीप्लाई, अगर आप मल्टीप्लाई करते हैं, इफ मीन्स अगर, यू आप, मल्टीप्लाई, अगर आप मल्टीप्लाई करते हैं एनी नंबर, किसी भी नंबर को, बाय जीरो, जीरो से, यू ऑलवेज, आप हमेशा गेट जीरो, तो आपको हमेशा क्या मिलेगा? जीरो मिलेगा। ये तो बहुत ही सिंपल है, है ना? क्यों? देखो ऐसे, जैसे आपका कोई भी एक एनी नंबर का मतलब कोई सा भी नंबर, सो आपका जो भी एक फेवरेट नंबर है वो मुझे बताओ। चलो लेट्स कॉल इट थ्री, ये मेरा फेवरेट नंबर है। सो थ्री मल्टीप्लाई, हमें किससे मल्टीप्लाई करना है? बाय जीरो, यहाँ देखो बाय जीरो, सो थ्री मल्टीप्लाई जीरो, इसका मतलब क्या होगा? थ्री मल्टीप्लाई जीरो का मतलब होता है थ्री टाइम्स जीरो, और थ्री टाइम्स जीरो का मतलब क्या होता है? एडिंग जीरो थ्री टाइम्स। हमें जीरो को कितने टाइम्स ऐड करना होगा? Three times. Multiplication तो यही होता है ना, repeated addition of a same number is called multiplication, है ना? हम लोगों ने ये, हमको ये आता है, हम लोगों ने ये इजीली लर्न किया था। सो थ्री मल्टीप्लाई जीरो का मतलब कि जीरो को आपको थ्री टाइम्स ऐड करना है। कितने times? Zero plus zero and plus zero. अब बताओ जीरो प्लस जीरो करते हैं तो क्या आता है? ये एडिशन तो हम लोगों को बहुत अच्छे से आता है। Zero plus zero is zero, again फिर जीरो प्लस जीरो इज जीरो, यानी कि आप जीरो को थ्री टाइम्स भी ऐड करेंगे तो आपको क्या मिलेगा? हमेशा जीरो ही मिलेगा। सो, हम लोग कह सकते हैं कि three multiply zero equals to zero. चलो एक और एग्जाम्पल करते हैं, फाइव मल्टीप्लाई जीरो। फाइव मल्टीप्लाई जीरो को हम लोग कैसे पढ़ते हैं? हम लोगों ने लर्न किया ना पढ़ना, कैसे पढ़ते हैं? फाइव टाइम्स जीरो, और फाइव टाइम्स जीरो का मतलब क्या होता है? जीरो को फाइव टाइम्स ऐड करना। So zero plus zero plus zero plus zero plus zero हो गया फाइव टाइम्स। देखो one two three four five, सब जीरो को आप फाइव टाइम्स भी ऐड करोगे तो आपको क्या मिलेगा? जीरो ही मिलेगा, है ना? चलो एक और एग्जाम्पल करते हैं, हंड्रेड मल्टीप्लाई जीरो क्या होगा बताओ?
हमें तो पता है कि एनी नंबर में अगर आप जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका मतलब ये हुआ कि आपको जीरो को उतनी टाइम्स ऐड करना होगा, है ना। multiplication का मतलब ही होता है हंड्रेड टाइम्स जीरो मतलब जीरो को हंड्रेड टाइम्स ऐड करना, फाइव टाइम्स जीरो मीन्स जीरो को फाइव टाइम्स ऐड करना, थ्री टाइम्स जीरो मीन्स जीरो को थ्री टाइम्स ऐड करना। सो हंड्रेड टाइम्स जीरो, तो जीरो चाहे कितनी बार भी आप ऐड करो, हंड्रेड टाइम्स, थाउजेंड टाइम्स या फिर और बड़े से बड़े नंबर टाइम्स भी ऐड करो, सो हमें रिजल्ट क्या मिलेगा, फाइनल आउटकम क्या मिलेगा, जीरो। ओके, सो आज हम लोग ये पहला कंसेप्ट लर्न करेंगे कि चाहे किसी भी नंबर में जीरो से मल्टीप्लाई कर दो, किसी भी नंबर में, कितने भी बड़े नंबर में, सो हमें रिजल्ट क्या मिलेगा, जीरो ही मिलेगा, है ना। सो ये तो बहुत ही फनी है। अगर आपको मैं देखो ऐसे बड़े से बड़ा नंबर लिख दूँ, यहाँ पे लिखता हूँ, थोड़ा सा मैं इस जगह को रब कर देता हूँ आपके लिए, थोड़ा सा स्पेस क्रिएट करते हैं और फिर लिखते हैं। लुक, एक खूब बड़ा सा नंबर लिया, नाइन नाइन एट सेवन सिक्स, इतना बड़ा नंबर है। इसमें हम लोगों ने क्या किया, जीरो से मल्टीप्लाई कर दिया, मल्टीप्लाई जीरो मतलब हमें क्या करना है, जीरो को इतने टाइम सेट करना है। और जीरो को तो चाहे आप कितनी भी टाइम्स क्यों ना ऐड करो, वो हमेशा क्या आता है, जीरो। यानी कि कितने भी बड़े नंबर में अगर आपसे को जीरो से मल्टीप्लाई करने के लिए बोला जाएगा तो हमारा रिजल्ट क्या आएगा, हमेशा जीरो आएगा। ओके, चलो next concept, this is the second concept. अभी तक हम लोगों ने लर्न किया आज के दिन का पहला कंसेप्ट, ये है सेकंड कंसेप्ट। टू, इफ यू, अगर आप मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई करते हैं एनी नंबर, किसी भी नंबर में बाय वन, एक से, किससे, वन से, एक से, इट स्टेज द सेम, तो ये हमेशा क्या रहेगा, सेम रहेगा। सेम मतलब वैसा ही रहेगा, नंबर नहीं चेंज होता है। तो सेवन में मल्टीप्लाई करो वन से, कितना आएगा, सेवन। हंड्रेड में मल्टीप्लाई करिए वन से, कितना आएगा, हंड्रेड। थर्टी थ्री में भी मल्टीप्लाई करिए वन से, कितना आएगा, थर्टी थ्री। और ये भी बहुत सिंपल है समझना, ऐसा क्यों हो रहा है, देखिए जब आप सेवन में मल्टीप्लाई कर रहे हैं वन से, seven multiply one, it means what, it means कि आपको सेवन को ऐड करना है हाउ मेनी टाइम्स, वन टाइम्स। तो सेवन को वन टाइम्स ऐड किया तो सेवन ही रह जाएगा, है ना। इसमें तो कुछ ऐड करना ही नहीं है, तो ये इंक्रीज ही नहीं हो पाएगा। डन। यानी कि किसी भी नंबर में अगर हम वन से मल्टीप्लाई करते हैं तो वो क्या आएगा, हमेशा सेम नंबर आएगा। Okay, this was the second concept of the day. चलो नेक्स्ट इसको थोड़ा सा कलेक्टिवली पढ़ लेते हैं कि if you multiply, if you multiply any number by zero, अगर आप किसी भी नंबर को जीरो से मल्टीप्लाई करते हैं तो you always get zero. So आपको क्या मिलता है, हमेशा ही जीरो मिलता है। ये है हमारा first law, this is the first law.
First law. This is a second law. Second law क्या कहता है? सेकेंड लॉ कहता है कि इफ यू मल्टीप्लाई, अगर आप मल्टीप्लाई करते हैं एनी नंबर, किसी भी नंबर को बाय वन, एक से या वन से, इट स्टेज द सेम, तो ये हमेशा क्या रहेगा? सेम रहेगा, यानी कि नंबर बिल्कुल चेंज नहीं होगा। चलो इसे एक एग्जांपल से समझते हैं। अगर आपके पास एक बड़ा सा नंबर है nine eight six five three four two और इसमें आपने मल्टीप्लाई कर दिया, किससे? वन से मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये कितना हो जाएगा बताओ? सेम यही नंबर आ जाएगा, इसमें कुछ भी चेंज नहीं आएगा, यानी कि हमारा आंसर क्या आ जाएगा? Nine eight six five three four two. Okay, ये बिल्कुल भी नहीं बदलेगा। और अगर इसमें हम जीरो से मल्टीप्लाई कर देते तो वन की जगह पे, सो ये क्या आ जाएगा आंसर अपना? सिंपल, वेरी सिंपल, जीरो। किसी भी नंबर में जीरो से मल्टीप्लाई करने पे जीरो आता है और वन से मल्टीप्लाई करने पे नंबर इटसेल्फ सेम नंबर ही रह जाता है। ओके, सो ये दो कंसेप्ट हम लोगों ने आज लर्न किए। नेक्स्ट आज हम लोग ये भी सीखेंगे कि multiplication of two digit number, दो डिजिट के नंबर का multiplication by one digit number. किसी भी दो डिजिट के नंबर को वन डिजिट के नंबर के किसी सिंगल डिजिट के नंबर से मल्टीप्लाई करना लर्न करेंगे। Okay, this is again very simple, बहुत ही सिंपल है। आप लोग अब इस बॉक्स में देखें जो मैं बॉक्स बना रहा हूँ। ओके, इसमें फर्स्ट नंबर लिखा है thirty two, three two thirty two, और ये multiplication का साइन लिखा है, फिर यहाँ लिखा है थ्री, यानी कि हमें थर्टी टू में किससे मल्टीप्लाई करना है? मल्टीप्लाई थ्री। सो पहले हेडिंग को समझते हैं, हमको रीडिंग Practice भी इंपॉर्टेंट है तो ये हमें समझना चाहिए। multiplication, हमें multiplication लर्न करना है ऑफ टू डिजिट नंबर, दो डिजिट के नंबर को। कौन सा दो डिजिट का नंबर है यहाँ पे? थर्टी टू। ये देखो मैं दोबारा राइट राइट डाउन कर रहा हूँ, ओवर राइट कर रहा हूँ। Thirty two, thirty two is the two digit number by किससे मल्टीप्लाई करना है? One digit number. One digit number कौन सा है? This one, three. सो हमें ऐसे multiplication लर्न करना है कि हम टू डिजिट के नंबर को वन डिजिट के नंबर से कैसे मल्टीप्लाई कर सकते हैं। So very simple, again multiplication तो होता है रिपीटेड एडिशन, है ना। multiplication कैसा होता है? multiplication होता है repeated addition of a same number is called multiplication. यानी कि जो भी multiplication की प्रॉपर्टीज हैं वो किससे सिमिलर होती हैं? एडिशन के सिमिलर होती हैं। जैसे हम लोग एडिशन में करते थे वैसे ही हम लोग multiplication में भी करेंगे। कैसे करते हैं multiplication?
सो, पहले कॉलम फॉर्म में नंबर्स को लिखते हैं। टू डिजिट नंबर को टॉप पे लिख दिया और वन डिजिट नंबर को उसके बॉटम में लिख दिया। फिर हम इस थ्री का टेबल रीड आउट करेंगे टू टाइम्स, तो three ones are three, three twos are six. देखो ये टेंस प्लेस पे थ्री है ना, और वंस प्लेस पे क्या है, टू है। तो पहले थ्री का टेबल रीड आउट करते हैं टू टाइम्स, यानी कि वंस को पहले वंस में मल्टीप्लाई करते हैं, वंस को वंस में, तो थ्री टूज आर सिक्स, सो लिखेंगे यहाँ पे सिक्स। अब देखो इस टू में तो मल्टीप्लाई कर लिया, इसे हटा देते हैं। फिर इस थ्री को मल्टीप्लाई करते हैं किसमें, इस टेंस प्लेस पे। थ्री मल्टीप्लाई थ्री, यानी कि थ्री का टेबल हमें रीड आउट करना होगा थ्री टाइम्स, तो three ones are three, three twos are six and three threes are nine. So लिखेंगे यहाँ पे नाइन। सो हमारा आंसर क्या आएगा, नाइन्टी सिक्स। यानी कि जब हम थर्टी टू में थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आएगा नाइन्टी सिक्स। हमें करना क्या है, एक बार और रिवाइज करते हैं। लुक, तो जब भी टू डिजिट के नंबर को किसी वन डिजिट के नंबर से मल्टीप्लाई करना होगा, यानी कि थर्टी टू टू डिजिट नंबर है, इसे थ्री से मल्टीप्लाई करना है, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले वंस को मल्टीप्लाई करेंगे। मल्टीप्लाइंग वंस, पहले वंस को वंस है, तो थ्री मल्टीप्लाई टू, यानी कि three times two, three times two मतलब three ones are three and three twos are six. Okay, so हम लोग यहाँ पे लिखेंगे सिक्स। देन हम इस थ्री को किसमें मल्टीप्लाई करेंगे, पहले तो वंस में कर लिया मल्टीप्लाई, अब क्या बचता है, टेंस, यानी कि थ्री को थ्री में मल्टीप्लाई करेंगे। So three three is are nine, so ninety six. Done. यानी कि हमें जब भी टू डिजिट नंबर को वन डिजिट नंबर से मल्टीप्लाई करना होगा तो हम सबसे पहले वंस को मल्टीप्लाई करेंगे, फिर हम टेंस से मल्टीप्लाई करेंगे। ओके, चलो Practice करते हैं। एक बार थोड़ा सा यहाँ देखते हैं दिस वे, ये एडिशन का प्रॉब्लम है। हम लोग एडिशन कैसे करते थे, जब हमें 52 में 43 को ऐड करना है तो वंस को वंस में ऐड कर देते थे, two plus three is five and then tens को टेंस में five plus four is nine. Okay, let's move to our multiplication part. अब देखेंगे हम लोग यहाँ पे कि हमारे पास एक टू डिजिट नंबर है, कौन सा है, वन एंड फोर, फोर्टीन, एंड इसे हमें मल्टीप्लाई करना है इस वन डिजिट नंबर से, टू से। ओके, सो हमने लिख भी रखा है फोर वंस प्लेस पे है, फोर किस प्लेस पे है, फोर वंस प्लेस पे है, सो इसके ऊपर वंस लिखा है, O O for ones, and one किस प्लेस पे है, one is at tens place, तो इसके ऊपर लिखा है T, T for tens place. Okay, इसे हमें मल्टीप्लाई किससे करना है, टू से मल्टीप्लाई करना है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले वंस को मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि इस टू की multiplication किससे करेंगे, फोर से। तो टू का multiplication पहले फोर से करेंगे, जितना आएगा उसको यहाँ पे राइट डाउन करेंगे। फिर हम इस टू का multiplication किससे करेंगे, वन से हो जाने के बाद टेंस से करेंगे, यानी कि टू का multiplication करेंगे वन से, फिर जितना आएगा उसको भी यहाँ पे नीचे राइट डाउन कर लेंगे। सो वेरी सिंपल, चलो करते हैं। पहले टू का multiplication करते हैं वन से, यानी कि फोर से, तो two fours, two multiply four is two times four या फिर four times two. So read out करते हैं टेबल्स। टू का टेबल हमें फोर टाइम्स रीड आउट करना होगा, तो two ones are two, two twos are four, two threes are six and two fours are eight. So two fours are eight, तो लिखेंगे यहाँ पे एट। फिर हमें इस टू का टेबल कितने टाइम्स लर्न करना होगा? वन टाइम्स रीड आउट करना होगा। ओके, वन से तो मल्टीप्लाई कर लिया, अब करेंगे टेन से मल्टीप्लाई। तो इस टू का टेबल पढ़ेंगे हम लोग, टू मल्टीप्लाई वन यानी कि two times one is two. So लिखेंगे यहाँ पे two. Okay, this is it. चलो एक और एग्जांपल पढ़ते हैं। यहाँ पे भी देखो टू डिजिट नंबर है, कौन है टू डिजिट नंबर? ट्वेंटी फोर। इसमें फोर वंस प्लेस पे है एंड टू टेंस प्लेस पे है। इसको मल्टीप्लाई करना है किससे? टू से मल्टीप्लाई करना है। कैसे करेंगे मल्टीप्लाई? पहले टू को वन से मल्टीप्लाई करेंगे यानी कि फोर टाइम्स, फिर टू को हम लोग टू से मल्टीप्लाई करेंगे यानी कि टू टाइम्स। पहले इस टू को वंस से एंड फिर टू को टेंस से। पहले टू को वन से मल्टीप्लाई करेंगे और जो भी आएगा उसको कहाँ लिखेंगे? यहाँ पे लिख देंगे। फिर टू को किससे मल्टीप्लाई करेंगे? टेंस से, और जो भी आएगा उसको फिर से नीचे लिख देंगे। चलो करते हैं, टू को मल्टीप्लाई करते हैं वंस से यानी कि टू मल्टीप्लाई फोर, यानी कि टू का टेबल हमें कितनी बार रीड आउट करना होगा? फोर टाइम्स। अभी अभी किया था, two ones are two, two twos are four, two threes are six and two fours are eight. So यहाँ पे लिखेंगे हम लोग एट। देन इस टू का multiplication अब किससे करेंगे? अब करेंगे टेंस प्लेस पे। टेंस प्लेस पे कौन है? टू, यानी कि टू का टेबल हमें टू टाइम्स पढ़ना होगा। तो two ones are two and two twos are four. So यहाँ लिखेंगे four. So our answer is forty eight. That is how we can do multiply a two digit number by a one digit number. आज हम लोगों ने दो नए कंसेप्ट्स भी लर्न किए। क्या थे वो? ये रहे। फर्स्ट था कि अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं एनी नंबर बाय जीरो, अगर हम जीरो से किसी भी नंबर को मल्टीप्लाई करते हैं so we always get zero. Okay, and second one was कि if we multiply, if you multiply any number by one, अगर हम एक से मल्टीप्लाई करते हैं, वन से मल्टीप्लाई करते हैं, इट स्टेज द सेम, तो वो हमेशा वैसा ही रहता है। So this is it for today. Thank you, bye bye.